सब्सक्राइब करें city news jharkhand व पाएँ झारखंड की तमाम खबरें।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की सरगर्मी जोरों पर है। तमाम प्रत्याशी मैदान में। चुनाव की शोरगुल हर जगह दिखाई दे रही है। लग रहा है यह महापर्व अब चरम सीमा पकड़ चुका है और कुछ ही दिनों के बाद वोटिंग होनी है। ऐसे में तमाम प्रत्याशी अपने अपने क्षेत्र में पहुंचकर लोगों के घर पहुंच रहे हैं, वायदे कर रहे हैं, वो अपनी जीत सुनिश्चित कर रहे हैं, लोगों से अपने पक्ष में वोट देने की अपील कर रहे हैं। हमारे साथ आज हैं तेरहसी पश्चिमी से जो हैं प्रत्याशी हैं, जीप प्रत्याशी, जिला परिषद के प्रत्याशी विनोद प्रसाद गुप्ता। इनके बारे में बता दें कि ये चतरा सांसद के सांसद प्रतिनिधि भी यहाँ रहे हैं और लोगों से रूबरू होते रहे हैं। लोगों की समस्याओं को लेकर सांसद हो, विधायक हो, अपने मतलब जिला प्रशासन से लगातार संपर्क में रहे हैं, उनकी समस्याओं से समस्याओं को दूर करने का प्रयास करते रहे हैं। सीधा बात करेंगे कि आप सांसद के प्रतिनिधि रहे हैं, लोगों के साथ रहे हैं, तो ऐसे में आपको जनता, आखिर मतलब सवाल उठता है कि जनता आपको वोट क्यों दे?
सर्वप्रथम तो मैं आपके चैनल को धन्यवाद देता हूं कि आपने हमें दूर से आकर मेरे इंटरव्यू लेने के लिए पधारे हैं, धन्यवाद के पात्र हैं। और जनता हमें मतदान क्यों करे, तो मैं इसका सीधी सीधी देता हूं कि मैं पिछला चुनाव जिले परिषद के पत्नी के रूप में लड़वाए थे और हम चुनाव हार गए थे। उसके बाद और उसके पूर्व हम लोग पाँचों साल सातों साल क्षेत्र में रहें और जनता के हर जुड़ी समस्या से अवगत हुए और उस पर कार्य करने का काम करें। कहीं कहीं कुछ सफलता नहीं भी मिला, जो अधूरे कार्य है उनको हम हम लोग के पास विकास का जो मैप है वो तैयार है। हमें विकास की मैप तैयार करने की आवश्यकता नहीं है, उस पर हम लोग काम करेंगे। और जिला परिषद प्रत्याशी के रूप में मैं आज जनता का सेवक के रूप में कार्य करने के लिए तत्पर हूँ। मेरी हार्दिक इच्छा है कि जनता हमें इस कार्य के लिए चुनेगी और इस कार्य के लिए मैं पूर्ण रूप से विकास करूंगा। जो जनता का विकास का मुद्दा है या क्षेत्र की समस्या है, जो हम पर विश्वास करते हैं, उससे अधिक मैं कार्य करूंगा और जनता को दिखाऊंगा कि पलामू जिला में तरहसी पश्चिमी जिला परिषद अव्वल होगा।
ये सवाल एक उठता है कि इतने और लोग भी, कई लोग चुनाव के मैदान में हैं, वायदे कर रहे हैं लगातार जनता के बीच में, चूंकि चुनावी शोर है तो चुनाव में वायदे होते हैं, आरोप प्रत्यारोप चलता है, तो क्या लगता है कि जो पिछले यहाँ पर रहे हैं, जो यहाँ प्रत्याशी पहले रहे, उन्होंने विकास का क्या मतलब, क्या लगता है आपको, क्या कमी दिखता है कि वो विकास नहीं किए?
देखिए, यहाँ पे जो पूर्व प्रत्याशी थे वो उनकी हस्बैंड चले गए जेल, इसलिए मैं उनके ऊपर तो कटाक्ष नहीं करूँगा, लेकिन जो दो नंबर के प्रत्याशी थे उनको क्षेत्र में रहना चाहिए। लेकिन वो आज तक जब चुनाव आया है, बिगुल फूका गया, तब वो चुनावी मैदान में उतरे हैं। तो वैसे लोगों को जनता पहचान रही है और हमारे जैसे जनता को समर्थन की ज़रूरत है और हम लोग मिलकर समर्थन के साथ चुनाव लड़ रहे हैं और जनता का आशीर्वाद हमें प्राप्त है और हम हर हाल में चुनाव जीतकर जनता का सहयोग करेंगे।
सवाल, अभी आप क्या-क्या समस्या देख रहे हैं इस क्षेत्र में?
देखिए, यहाँ हमारे क्षेत्र में बहुत ही समस्या है, समस्या का अंबार लगा है और हमारे यहाँ का जो मुख्य समस्या है वो हमारे क्षेत्र के सड़क हो गया, पानी हो गया, बिजली हो गया और जो राशन कार्ड वार्ड में भी गड़बड़ी है बहुत, ब्लॉक की स्थिति चरमराइल है, आपका थाना का स्थिति भी बेहतर नहीं है, हॉस्पिटल तो जीरो है और जो यहाँ विकास लायक होना चाहिए वो विकास संभव नहीं हो पाया है।
कितना विकास, आप जैसे सांसद के बहुत करीबी रहे, प्रतिनिधि के रूप में रहे हैं, तो आप कितना उनसे मतलब लगता है कि अपनी बातों को रख पाते हैं और कितना विकास करा पाते हैं? जैसे जो कि जो लोगों की समस्या आता है उसको कितना समाधान करा पाते हैं?
देखिए, हम हंड्रेड परसेंट जनता को जो बात आती है मैं उन तक पहुंचाता हूं और वो हंड्रेड परसेंट कार्य करते हैं और हर समस्या पे उनके द्वारा निदान होता है। जो हम स्वयं जनता के कार्य के लिए काम आगे बढ़कर करते हैं, जो हमसे नहीं होता वो सांसद महोदय के भी देते हैं और मिलजुल कर काम होता है। और हम पर वो हमारे गार्जियन के रूप में है सांसद महोदय और मैं उनके बच्चे के रूप में हूँ।
सवाल बहुत सारी हैं, बहुत सारी समस्या है जिसका समाधान होनी चाहिए। ये हैं विनोद प्रसाद गुप्ता, जो सांसद प्रतिनिधि भी हैं, इस बार भावी जिला परिषद के उम्मीदवार भी हैं तरहसी पश्चिमी से, जो कह रहे हैं कि लोगों के सुख दुख का हम सफर रहे हैं और चुनाव इसके पहले भी वो चुनाव लड़ चुके हैं लेकिन सफलता नहीं लगी, लेकिन तब से आज तक वो जनता के बीच में रहे हैं, लोगों की सेवा से जुड़ रहे हैं। जो समस्या है जो नहीं हल हो पाता वो सांसद के पास रखते हैं, चूँकि सांसद प्रतिनिधि भी रहे हैं, अभी हैं वर्तमान में। तो ऐसे में आपको क्या लगता है चुनाव जीतने में, मतलब जैसे चुनाव जब आप जीतेंगे तो क्या लगता है कौन सी समस्या का सबसे पहले आपकी आप प्राथमिकता देंगे?
प्राथमिकता में सबसे पहले तो मैं जनता के जो भी समस्या आएगी उस पर पूर्व से भी कार्य करते आया हूँ और वर्तमान में काम करूँगा। लेकिन सर्वप्रथम अगर मैं चुनाव जीत कर आया तो सबसे बड़ी उपलब्धि हुई कि मैं हॉस्पिटल का जो चरमराया हुई स्थिति है, वैसे हम लोग पूर्व में ही हॉस्पिटल पर लगे हैं, चाबी मिल गया है हॉस्पिटल को, लेकिन अभी ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। उसको हम लोग चुनाव के बाद, हार जीत तो बाद में तय करेंगे, लेकिन चुनाव के बाद हम लोग हॉस्पिटल को नए जगह पर स्थापित करेंगे, उसमें मुख्य भूमिका मेरी रही है।
विनोद जी, हम लोग चुनाव के मौसम में जब यहाँ पर आए हैं तो बहुत सारे गाने बज रहे हैं, बहुत तरह तरह के लुभावने वायदे कर रहे हैं। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर कि वायदे हैं, चुनाव का शोर है, तो ऐसे में क्या लगता है लोग आखिर कैसे अपना वोट को सही मार्ग, सही दिशा में वोट दे, क्या क्या सोच के वोट दे?
हमारे क्षेत्र के जनता जागरूक हैं, सजग हैं और शिक्षित परिवार से आते हैं। ये गाना वाना कोई मायने नहीं रखता है, जो जनता के दिल में बसेगा वही जीतेगा और जनता के दिल में बसने वाला विनोद गुप्ता जी हैं और वो बसेंगे और जीतेंगे भी।
हर आदमी जागरूक हो चुका है, मोबाइल का, सोशल मीडिया का जमाना है, लोग पहचान चुके हैं कि मेरा अपना कौन है, पराया कौन है, और यही वजह है कि लोग जागरूक होकर इस बार वोट देंगे। ये कहना है विनोद प्रसाद गुप्ता जी का, जो तरहसी से पश्चिमी से जिला के मतलब जिला परिषद के भावी उम्मीदवार है। जागरूक जनता है, वोट समझ करके देगी। एक वोट काफी मायने रखता है, चूंकि वोट है पाँच साल का भविष्य तय करेगा इस क्षेत्र का, तो पाँच साल का भविष्य क्यों आपको लोग तय करने का मौका दे?
क्षेत्र के विकास के लिए जनता मौका देना चाहिए और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जनता इस बार हमें समर्थन देंगी। मैं पूर्व भी प्रतिनिधि हूँ, लेकिन जनप्रतिनिधि बनने का मुझे शौक है।
चलिए, प्रतिनिधि हूँ, जनप्रतिनिधि का बनने का शौक है और सेवा किया हूँ, सेवा का सेवा का मौका एक वोट के दे करके देखे, क्योंकि सेवक हूँ तो एक वोट आपका चाहिए, तभी इस, इस क्षेत्र का और विकास कर पाएंगे। ये कहना है विनोद जी का। विनोद जी, अंतिम आप क्या अपील करेंगे अपने क्षेत्र के लोगों से?
मैं क्षेत्र के लोगों से यही अपील करूंगा कि जिस तरह से शिक्षित आप लोग हैं, आप सभी शिक्षित मतदाता के रूप में जागरूक हों और जो हमारे क्षेत्र की समस्या है उसको लेकर मैं अपना विकास का रोड मैप तैयार कर चुका हूं और उस चीज़ पे काम करूंगा। और आप सभी जनता दिग्भ्रमित प्रत्याशी के साथ न रहकर विकास करने जो विनोद गुप्ता जी को सहयोग कीजिए और ईंट छाप पर मोहर लगाकर मुझे विजय बनाएं और विकास की हर रूपरेखा को मैं तैयार किया हूँ।
ईंट छाप पर मुहर लगाकर विजय बनाए, ये अपील है विनोद प्रसाद गुप्ता जी का। इन्होंने कहा कि पहले भी आपके बीच रहा हूं और इस बार भी हूं।
और आगे भी रहूँगा। यही वजह है कि ये चुनाव के मैदान में है और ये कहना है कि इस क्षेत्र की जनता शिक्षित हो चुकी है, जागरूक हो चुकी है और इस बार वोट की बहुत मतलब जो है इनको जीत के प्रति अपना सुनिश्चित दिख रहा है कि ये जीत रहे हैं और उम्मीद नहीं बल्कि विश्वास के साथ कह रहे हैं कि इस बार हम चुनाव जीत रहे हैं। हम उम्मीद नहीं करते हैं बल्कि विश्वास करते हैं कि ये इनका चूँकि जनता है, आप हैं, जनता सब कुछ जानती है, ये पब्लिक है, सब जानती है कौन अपना है कौन पराया है। वोटिंग के बाद यानी चुनाव परिणाम आएगा तभी पता चल पाएगा कि जनता किसे अपने दिलों में बसाती है और किसे अपने दिलों से दूर करती है। लेकिन फिलहाल जिस तरह से जनसंपर्क अभियान इन्होंने बना रखा है, जिस तरह से घर घर जाके वोट कर रहे हैं, जिस तरह से अपना ये पक्ष अपनी बातों को आप तक पहुंचा रहे हैं, अब ये सारा निर्णय आपको लेना है कि आपको वोट किसे देना है। लेकिन फिलहाल इनका जनसंपर्क अभियान है, तेज है और जिस तरह से उत्साह है, जिस तरह से उमंग है, अब आने वाला वक्त तय करेगा कि इन्हें सेहरा जनता यहाँ के विश्वास कितना करती है, सेहरा पहनाती है या फिर जिसे भी पहनाए, लेकिन इन्हें पूरा विश्वास है कि इस बार का ये जीत का सेहरा यही पहनेंगे। चलिए, बहुत बहुत आपको धन्यवाद। और हम चाहते हैं कि मतलब आपका जो ये सफ़र है, जो आप जो मतलब ये जो संघर्ष है वो मुकाम तक मिले, लेकिन आ, उससे पहले सिर्फ आप एक बार अपील कर दीजिए अपने क्षेत्र की जनता को।
जनता से मैं अपील करना चाहता हूँ कि आप हमें हर हाल में मतदान करें और हम पर विश्वास करें। मैं आपको जो भी क्षेत्र की समस्या है उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा पहले से लेके आया हूँ और आगे भी लेते आऊँगा और हर क्षेत्र के विकास मैं करूँगा आप सभी का सहयोग से।
चलिए, धन्यवाद। तो हम फिर मिलेंगे दर्शकों किसी नए शख्स के साथ, नए पंचायत में, नए जिला परिषद के साथ, भावी प्रत्याशियों के साथ या नए मुखिया प्रत्याशियों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।